मिस्र के राष्ट्रपती अलसिसी का सितंबर में जी 20 शिखर सम्मेलन के लिए भारत की यात्रा करने का भी कार्यक्रम है, जहां मिस्र को विशेश अतिथी के रूप में आमंत्रित किया गया है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को रविवार को मिस्र के राष्ट्रपती अबदेल फतह अलसिसी ने मिस्र का सर्वोच राजकिये सम्मान ओन अर्डर ओन अफ दे नाइल से सम्मानित किया। राष्ट्रपती से भी बात चीत की। गौरत लब है कि मिस्र के राष्ट्रपती के नियोते पर ही पियम मोदी मिस्र पहुंचे हैं। ये 26 वर्षों में किसी भारतिय प्रधान मंत्री की मिस्र की पहली द्विपक्षिय यात्रा है। अलसिसी का सितंबर में जी 20 शिखर सम्मेलन के लिए भारत की यात्रा करने का भी कार्यक्रम है जहां मिस्र को विशेश अतिथी के रूप में आमंत्रित किया गया है। बताते चलें कि इमाम अलहकीम बी अम्र अल्लाह मस्जिद मिस्र की राजधानी काहिरा के मध्य में लगभग 1000 साल पुरानी इमारत है। अपने दौरे के दौरान प्रधान मंत्री ने मस्जिद की दीवारों और दर्वाजों पर जटिल नकाशीदार शिलालेखों की सराहना भी की। 13,560 वर्ग मीटर क्षेत्र में फैली इस मस्जिद का पुनर निर्मान भारत के दावदी बोहरा समुदाय की मदद से किया गया है। उन्होंने 1970 के बाद इस मस्जिद का जीर्णोध धार किया और तब से इसका रखर खाव कर रहे हैं। हेलियोपॉलिस युद्ध कब्रिस्तान में पियम मोदी ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान शहीद हुए भारतिय सैनिकों को श्रधांजली दी। यह समारक लगभग 4000 भारतिय सैनिकों की याद दिलाता है जो प्रथम विश्व युद्ध में मिस्र और फिलिस्तीन में लड़ते हुए मारे गए थे